उत्तर प्रदेश के कन्नौज जिले में लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पर आज सुबह 4 बजे एक बड़ा हादसा हो गया। आपको बता दें कि आगे चल रहे ट्रक में पीछे से आ रही बुलेरो घुस गई, जिसमें 8 लोगों की मौके पर ही मौत हुई है। वहीं 3 लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। गाड़ी में कुल 11 लोग सवार थे। घायलों को मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। आपको बता दें कि यूपी के कन्नौज जिले में लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पर तिवरा कोतवाली क्षेत्र के उमरायपुरवा के निकट ये हादसा हुआ है और इस हादसे के दौरान एक ही परिवार के 8 लोगों की मौत हुई है। 3 अन्य लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। बताया जा रहा है कि मरने वालों में 3 महिलाएं और 4 पुरुष और 2 बच्चे शामिल हैं। हादसे में घायल 3 लोगों को गंभीर चोटें आई हैं। घायलों को राजकीय मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया, जहां उनकी हालत गंभीर बनी हुई है।
एक बोलेरो जो है खड़े कंटेनर में लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पे एक्सीडेंट हुआ है, जिसमें करीब बोलेरो में 11 लोग थे, इसमें 8 लोग एक्सपायर हो गए हैं। 2 बच्चे और एक ड्राइवर यहाँ पर एडमिट है, जिसमें एक बच्चे की हालत ज़्यादा गंभीर है और एक बच्चे के दोनों पैरों में फ्रैक्चर है और जो ड्राइवर है उसका भी हेड इंजरी है, उसका पूरा स्कैल्प का एक तरफ का उड़ गया है, उसमें स्टिच वगैरह करा दी गई, लेकिन हालत उसकी भी गंभीर है।
उनमें से बोलेरो चालक की गंभीर हालत को देखते हुए उसे कानपुर रेफर किया गया है। वहीं 2 बच्चों का इलाज कन्नौज के मेडिकल कॉलेज में चल रहा है। हादसा लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पर सुबह 4 बजे के करीब हुआ। ये सभी श्रद्धालु एक ही परिवार के सदस्य थे और सभी लोग राजस्थान के अलवर जिले से बुलेरो से नैमिषारण्यम तीर्थ स्थान जा रहे थे। घटना की सूचना मिलते ही जिले के आला अधिकारी मौके पर पहुंचे।
आज प्रातः आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पे एक बोलेरो जीप अलवर राजस्थान से आ रही थी और उसका एक्सीडेंट हुआ है। बहुत ही दर्दनाक ये घटना थी, जिसमें कुल 8 लोगों की मृत्यु हो गई है। 4 पुरुष हैं, 3 महिलाएं हैं, एक बच्चा है। 3 लोगों को मेडिकल कॉलेज तिरवा लाया गया है, जिसमें से एक की हालत गंभीर होने के कारण कानपुर के लिए रेफर कर दिया गया है। 2 का उपचार चल रहा है।
कन्नौज से जितेंद्र द्विवेदी की रिपोर्ट।